अब हम एल्यूमिनियम से बना हुआ एक हैंगर लेंगे। उसमें से हम एक छोटा रॉड काट लेंगे। हम उसे थोड़ा मोड़ेंगे और उसे इस बड़े कप में रखेंगे। अब हम रॉड तथा कप में बटर अर्थात मक्खन लगाएंगे। हम इस कप में उबलता हुआ पानी डालेंगे। अब सोचिए, हमने जो बटर लगाया है उसका क्या होगा? क्या सारा बटर एक साथ पिघलना शुरू हो जाएगा? अगर हम कुछ समय के लिए रुके तो देखेंगे कि वो बटर जो कप के नज़दीक है वो पहले पिघलना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले ये गिर जाएगा और सबसे अंत में आपके दाहिनी ओर जो बटर लगा है वो पिघलेगा और गिर जाएगा। इससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? गर्म पानी में जो ऊष्मा है वो रॉड के माध्यम से गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर जा रही है। ऊष्मा के स्थानांतरण की इस पद्धति को संचलन कहा जाता है। ऊष्मा धातु के माध्यम से स्थानांतरित होती है। यदि हमने एल्यूमिनियम रॉड के स्थान पर स्टील के रॉड का इस्तेमाल किया तो क्या होगा? यदि स्टील का रॉड होगा, कप के पास लगा हुआ बटर पिघलकर नीचे गिरने में थोड़ा अधिक समय लगेगा। एल्यूमिनियम रॉड के मामले में बटर जल्दी से पिघलकर गिरता है। इसका अर्थ ये है कि एल्यूमिनियम स्टील की अपेक्षा जल्द गति से ऊष्मा का वहन करता है। यदि हमने यह कृति लकड़ी के माध्यम से की तो क्या होगा? ऊष्मा के सुचालक और कुचालक। हमने अलग-अलग प्यालियां ली हैं। अब हम प्यालियों में गर्म चाय या फिर दूध डालेंगे। इनमें किस प्याली को छूना आसान है? प्लास्टिक की प्याली से चाय पीना सबसे आसान होगा। प्लास्टिक की प्याली की मुट्ठी को पकड़कर हम चाय पी सकते हैं। स्टील की प्याली की मुट्ठी अधिक गर्म होती है। स्टील ऊष्मा का सुचालक होता है। स्टील ऊष्मा का जल्द गति से वहन करता है। लकड़ी ऊष्मा की कुचालक होती है। लकड़ी ऊष्मा का बहुत धीमी गति से वहन करती है, क्योंकि इस चम्मच की मुट्ठी लकड़ी की बनी हुई है। ये कुछ पदार्थ हैं जो ऊष्मा के सुचालक हैं और ये कुछ पदार्थ ऊष्मा के कुचालक होते हैं।
क्या आप अपने पास पाई जाने वाली वस्तुओं में से ऊष्मा की सुचालक वस्तुएँ खोज सकते हैं? साथ ही उन वस्तुओं को भी खोजें जो ऊष्मा की कुचालक हैं। सारांश, ठोस पदार्थों में ऊष्मा का संचरण संचलन पद्धति से होता है, जिसमें आसपास के अणु और परमाणु एक दूसरे से टकराते हैं। इसी के साथ हमने ऊष्मा के सुचालक और कुचालकों के बारे में भी जानकारी प्राप्त की।